हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, वेरी गुड इवनिंग मित्रों। बहुत ही शानदार वीडियो आपके लिए तैयार किया जा रहा है राजस्थान की योजनाओं को लेकर। ये जो वीडियो मैं क्रम से डालने वाला हूं, ये राजस्थान की जितनी भी भर्ती परीक्षाएं हैं उन सभी के लिए बहुत बेहतरीन होने वाले हैं। तो सभी मित्रों से मैं निवेदन करूंगा कि आप क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, अपने ज्यादा से ज्यादा मित्रों को जोड़ेगा और हाँ, ऑफलाइन कमेंट करके मेरे को जरूर बताइएगा कि आपको क्या इसमें अच्छा लगा, क्या इस प्रकार से आपको योजनाएं देना जरूरी है, आवश्यक है। महज पांच मिनट के अंदर मैं राजस्थान की टॉप ट्वेंटी, टॉप बीस योजनाएं मित्रों आपको बताना। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली योजना क्या है? पहली योजना देखो, ओपीएस। ओपीएस सब सब जानते हो, ओल्ड पेंशन स्कीम यानी पुरानी पेंशन जो योजना है वो राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को पुनः लागू कर दी गई, जो दो हज़ार चार में बंद कर दी गई थी। यानी ओपीएस की जगह पहले क्या थी? एनपीएस। तो बहुत बड़ी ये योजना है और राजस्थान सरकार द्वारा जारी कैलेंडर में भी इस योजना ने स्थान बनाया है। तो मतलब ये आपके एग्जाम की दृष्टि से पूछा जाएगा और पूछा जाएगा तो सिर्फ इसमें डेट पूछी जाएगी। नेक्स्ट, अंबेडकर डीबीटी वाउचर योजना बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है। क्या है ये? S T, S C, OBC, MBC, EWS, इनके बच्चों को इसमें छात्रवृत्ति मिलती थी। अभी इस साल क्या किया, इसमें अल्पसंख्यक समुदाय को भी इसमें जोड़ दिया गया है। क्या है इस योजना के तहत जिला मुख्यालय पर रुपए पांच हजार रुपए और संभाग मुख्यालय पर रुपए सात हजार रुपए दस माह के लिए दिया जाता है। हाँ, इस योजना में कुल लाभान्वित विद्यार्थी पांच हजार होते हैं, यानी पांच हजार विद्यार्थियों को इस प्रकार से पूरे राजस्थान में S T, S C, OBC, MBC, EWS और अल्पसंख्यक विद्यार्थियों को जिला स्तर पे, जिला मुख्यालय जो पढ़ाई कर रहे हैं, किसकी, कॉलेज, स्नातक या स्नातकोत्तर, उन विद्यार्थियों को पांच हजार रुपए और संभाग मुख्यालय पर सात हजार रुपए। तो दोनों योजनाएं मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए नेक्स्ट, मुख्यमंत्री हमारी जिम्मेदारी योजना, बहुत ही शानदार योजना है। मुख्यमंत्री हमारी जिम्मेदारी योजना क्या है? निःशक्त जन यानी दिव्यांग, विधवा, बुजुर्ग और सिलिकोसिस से पीड़ित, यानी चार कैटेगरी याद रखना, निःशक्त जन, दिव्यांग, विधवा, बुजुर्ग और सिलिकोसिस पीड़ित से जो लोग हैं, जिनके घर में उन स्वयं के अलावा कोई पुरुष सदस्य ना हो, उन लोगों के लिए निःशुल्क ई मित्र की सेवा शुरू की गई है। क्या की गई? निःशुल्क ई मित्र। इसमें क्या होगा, आपको एक सौ इक्यासी नंबर पे फोन करना पड़ेगा। आपको किससे संबंधित क्या योजना चाहिए, क्या सुविधा चाहिए, उससे संबंधित आपको जानकारी देनी रहेगी। फिर नजदीकी जो ई मित्र वाला है वो आपके घर पे आके वो सेवा निःशुल्क देकर जाएगा। ये मुख्यमंत्री हमारी जिम्मेदारी योजना। नेक्स्ट है खिलाड़ियों को पेंशन योजना, जो प्रति माह बीस हजार रुपए मिलेगी। किसको मिलेगी? जो राष्ट्रमंडल खेल, एशियन खेल या ओलंपिक गेम्स में कोई पदक जीता है, चाहे स्वर्ण जीता हो, चाहे गोल्ड जीता हो और चाहे कांस्य जीता हो, कोई भी पदक जीता हो, या फिर अर्जुन पुरस्कार या द्रोणाचार्य पुरस्कार आपको मिला हो, ऐसे यानी अर्जुन पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी, इन तीन गेम में आने वाले खिलाड़ी और इनके कोच, इनको जब उम्र इनकी चालीस वर्ष हो जाएगी, चालीस प्लस हो जाएगी, उसके बाद इनको प्रति वर्ष, सॉरी प्रति महीना बीस हजार रुपए पेंशन दी जाएगी। तो बहुत ही अच्छी योजना ये भी।
नेक्स्ट देखिए नंबर पांच पे, नवीन महिला कोऑपरेटिव बैंक, नवीन महिला कोऑपरेटिव बैंक यानी जयपुर जिले में, जयपुर में इसकी शुरुआत की गई है, इन महिलाओं के ऋण की सुविधा, और इसके लिए राजस्थान सरकार के द्वारा ढाई सौ करोड़ रुपए का क्या रखा गया, बजट का प्रावधान किया गया। किसमें? नवीन महिला कोऑपरेटिव बैंक की स्थापना कहां हुई है? जयपुर में हुई है। चलिए नेक्स्ट, शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, आपने खूब अखबारों में पढ़ा होगा। इसकी शुरुआत चौदह अक्टूबर दो हज़ार बीस से हुई है। विभाग कौन सा? चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग है। और किसके विरुद्ध है ये? तो ये मिलावटखोर जो है, जो भोजन में मिलावट कर देते हैं, तो मिलावटखोरों के विरुद्ध है और इसके लिए food safety and drug control commission बनाया गया है। नेक्स्ट, स्वस्थ बेटी अभियान, बहुत ही शानदार है ये स्वस्थ बेटी अभियान। ये चौबीस जनवरी दो हज़ार बाईस को शुरू किया गया राष्ट्रीय बालिका दिवस के उपलक्ष्य में। कब? राष्ट्रीय बालिका दिवस के उपलक्ष्य में। और इसकी जो शुरुआत है वो हुई है बानसूर अलवर से। बहुत महत्वपूर्ण है। स्वस्थ बेटी अभियान कहां शुरू हुआ? बानसूर अलवर से। कब? चौबीस एक दो हजार बाईस को। चौबीस जनवरी क्या आता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस आता है। गाडिया लोहार जो आवास योजना है, इनमें क्या था, पहले इनको सत्तर हजार रुपए मिलते थे। यही बजट, बजट दो हजार बाईस तेईस के अंदर क्या कर दिया गया, सत्तर हजार से बढ़ाकर इनको कितना कर दिया, एक लाख बीस हजार रुपए इनको कर दिया गया है। पीएम वाणी योजना, पीएम वाणी योजना क्या है? तो इसमें फ्री वाईफाई की सुविधा दी जाएगी। क्या दी जाएगी? पीएम वाणी में फ्री वाईफाई की सुविधा दी जाएगी। और ये योजना केंद्र सरकार की, इसकी शुरुआत है जो राजस्थान के प्रतापगढ़ से हुआ है। उसका विभाग कौन सा है? दूरसंचार विभाग है, केंद्रीय दूरसंचार विभाग इसका। तो पीएम वाणी योजना क्या है? निःशुल्क वाईफाई योजना, जिसमें शुरुआत जो है राजस्थान के प्रतापगढ़ से हुई है। नेक्स्ट, पुलिस मेरी दोस्त योजना, इसकी शुरुआत कहां से हुई है? डूंगरपुर से हुई है। क्या है ये योजना? इसमें क्या है कि कक्षा नौ से बारहवीं की जो लड़कियां हैं, कक्षा नौ से बारहवीं की जो लड़कियां हैं, उनको प्रत्येक शनिवार जो है नजदीकी पुलिस स्टेशन पर उनको जानकारी दी जाएगी, यानी उनको फ्रेंडली व्यवहार की, यानी कि वो आपस में आ, पुलिस से डरे ना और अपने मन की बात उनको बता सके, उनके साथ कोई अभद्रता हो रही है, कोई समस्या हो, कोई संकोच हो, वो उनको बता सके। इसके लिए पुलिस मेरी दोस्त योजना डूंगरपुर से शुरू की गई है। बाल मित्र थाना, बाल मित्र थाना की शुरुआत कहां से हुई? उदयपुर से। और पुलिस मेरे दोस्त की शुरुआत कहां से हुई? डूंगरपुर से। इसमें क्या होगा बाल मित्र थाना में, यानी पुलिस स्टेशन के अंदर ही एक, एक अलग से रूम होगा जहां सादा वर्दी में एक पुलिस अधिकारी बैठा रहेगा, सादा वर्दी में, ठीक है। और उद्देश्य क्या है? बाल अपराधों को रोकना, यानी कि जो बाल अपराध हो रहे हैं, यौन उत्पीड़न हो रहे हैं, ऐसे बालकों को वहां पर लाना, ले जाना, समझाना क्या उनकी समस्या है वो को सुनना। ये जो शुरुआत की गई है बाल आयोग और बचपन बचाओ जो फाउंडेशन है कैलाश सत्यार्थी का, उनके साथ, उनके द्वारा ये शुरुआत की गई राजस्थान के उदयपुर से। परिंडा बांधो अभियान, परिंडा बांधो अभियान ये जयपुर से शुरू किया गया तेरह मार्च दो हज़ार बाईस को।
डॉक्टर समित शर्मा जो अपन सामाजिक अधिकारिता कल्याण विभाग में सचिव हैं, वह उनके द्वारा ये शुरुआत की गई है परिंडा बंद अभियान। और कब की गई है? तेरह मार्च 2022 को। तेरह मार्च को कौन सा दिवस है? विश्व वन्य जीव संरक्षण दिवस है। याद रखना, विश्व वन्य जीव संरक्षण दिवस कब है? तेरह मार्च को। ऑपरेशन सरहद ये राजस्थान पुलिस द्वारा शुरू किया गया। किसके खिलाफ है? घुसपैठ के खिलाफ, यानी जो पाकिस्तान के सीमावर्ती जो इलाका है, जैसलमेर, बाड़मेर, गंगानगर, इन क्षेत्रों में क्या है, घुसपैठ को रोकने के लिए ऑपरेशन सरहद शुरू किया। किसने किया? राजस्थान पुलिस ने। ऑपरेशन सरद हवा, देखिए ऑपरेशन सरद हवा जो एक जैसे उनको मैंने एक साथ लेके आया हूं। ऑपरेशन सरद हवा या गर्म हवा ये बीएसएफ के द्वारा शुरू किया गया और ये एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण है। पुलिस मेरे दोस्त डूंगरपुर, बाल मित्र थाना उदयपुर, सरहद राजस्थान पुलिस और सरद हवा बीएसएफ। नेक्स्ट, अभियान शक्ति। अभियान शक्ति ये बीकानेर में शुरू किया गया है। यहाँ के जिलाधीश श्री श्रीमान भगवती प्रसाद जी के द्वारा अभियान शक्ति की शुरुआत की गई। और के उद्देश्य क्या है? लिंगानुपात और एनीमिया के प्रति महिलाओं में जागरूकता बढ़ावा देने के लिए, जागरूकता के लिए ये योजना शुरू की गई मित्रों। फिर अपने पास में सौभाग्य योजना। सौभाग्य योजना क्या है? तो सौभाग्य योजना सौर ऊर्जा आधारित योजना, याद रखना, सौर ऊर्जा आधारित योजना है, केंद्र सरकार की योजना है और इसमें राजस्थान पहले स्थान पे है। यानी कि हर घर को सौर ऊर्जा से जोड़ना, सौर कनेक्टिविटी देना, इसके लिए सौभाग्य योजना शुरू की गई है। ये 2017 से योजना चल रही है और राजस्थान पहले नंबर पे इसमें। फिर है नंदघर योजना। नंदघर योजना किससे जुड़ी हुई योजना है? ये आंगनवाड़ी से जुड़ी हुई योजना है। और क्या करेंगे इसके अंदर? सर्व सुविधा युक्त आंगनवाड़ियां बनाई जाएंगी। इन ऐसी आंगनवाड़ी जहां सभी प्रकार की सुविधा हो, यानी बच्चों को खेलने की जगह हो, पढ़ने की जगह हो, खाने पीने की व्यवस्था हो। और ये कौन कर रहा है? राजस्थान सरकार और वेदांता समूह द्वारा ये किया जा रहा है। फिर देखिए नंबर अठारह क्या है? सहरिया कथोड़ी जनजाति में, सहरिया कथोड़ी जनजाति को मनरेगा में अब जो है 200 दिन तक कार्य दिवस मिलेगा। कार्य दिवस कितना होगा? 200 दिन। ये 2021-22 का जो बजट है, सॉरी 22-23 का जो बजट है, उसमें यह घोषणा की गई सहरिया कथोड़ी मनरेगा, यानी कि इनको 200 दिन तक क्या मिलेगा? कार्य दिवस मिलने वाले हैं 200, 200 दिन तक। फिर देखो नीति आयोग का स्वास्थ्य सूचकांक 2021, नीति आयोग का जो स्वास्थ्य सूचकांक जो दिया गया उसको तीन कैटेगरी में बांट रखा है, वृहद राज्य, लघु राज्य और केंद्र। वृहद राज्य में सत्रह राज्य आते हैं, उसमें राजस्थान का सोलहवां स्थान है जो कि बहुत ही खराब नंबर है, और सबसे अंत में यूपी आता है सत्रहवां। सबसे अच्छा इसमें तमिलनाडु है, यानी नंबर एक पे जो स्वास्थ्य सूचकांक है 2021 का, उसमें नंबर एक पे तमिलनाडु है, राजस्थान सोलहवां स्थान है, सबसे खराब यूपी है। लघु राज्यों में जो छोटे राज्यों में मिजोरम पहले नंबर पे है और केंद्र शासित में चंडीगढ़ पहले स्थान पे है। बेरोजगारी, बेरोजगारी के मामले में जो सीएमआईसी की रिपोर्ट है उसके अंतर्गत राजस्थान का पहला स्थान है, राजस्थान लगभग पैंसठ लाख बेरोजगार हैं। मित्रों ये था एक आपका बहुत ही शानदार करंट अफेयर्स और योजनाओं से जुड़ा हुआ डोज। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। महज पांच मिनट के अंदर आपको बीस योजनाओं की संपूर्ण जानकारी दी। ऐसे वीडियो लगातार देखने के लिए आप अपने इस दक्ष सलूम्बर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। जय हिंद।